आज हम जिस english लैंग्वेज के play right, novelist, poet, essayist के प्ले को डिस्कस करने वाले हैं वो है Wole Soyinka। Wole Soyinka जो कि नाइजीरियन प्ले राइट हैं, नॉवलिस्ट हैं, पोइट हैं और english लैंग्वेज में। इनका play The Strong Breed, इसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Welcome back to my YouTube channel world literature. इस प्ले को हम लोग बैकग्राउंड, इसकी summary, इसके करेक्टर्स और थीम्स को जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। अपना लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम मैं इस प्ले का आपको इंट्रोडक्शन बता दूं, इसके इंट्रोडक्शन में ये आता है कि ये जो प्ले है इनके बेस्ट नॉन प्लेज में से एक प्ले है The Strong Breed. वो क्यों? क्योंकि ये एक ट्रेजिडी है। ट्रेजिडी इस तरह से है कि जो इस प्ले का जो प्रोटैगनिस्ट है वो खुद को सेक्रीफाइस कर देता है अपनी कम्युनिटी के बेनिफिट के लिए, कि उसने अपनी जान की परवाह किए बगैर अपनी जो सोसाइटी है, अपनी जो कम्युनिटी है, उसकी सेफ्टी के लिए अपनी जान दे दी। ये इस प्ले के एंड में होता है और ये इस वजह से ये एक ट्रेजिडी भी है इस प्ले की। साथ ही साथ ये जो प्ले है ई गुनगुन जो ट्रेडिशन है उस पर ये बेस करता है, मीन्स के जो योरूबा फेस्टिवल ट्रेडिशंस हैं, अफ्रीकन ट्रेडिशन, उन पे ये प्ले जो है वो बेस करता है। अब एक ये जो योरूबा ट्रेडिशन है, इसमें एक ट्रेडिशन है कि जो स्केप गोट होती है ना, स्केप गोट उसको कहते हैं जो कोई भी किसी का ब्लेम जो है ना वो खुद ले ले, जैसे कि किसी का भी कोई ब्लेम हो वो खुद बियर करे, उसको कहते हैं। अब जो स्केप गोट होती है वो विलेज के जितने भी इवल्स हैं उनको कैरी करती है और कम्युनिटी से चली जाती है और उस सिविलाइजेशन से कहीं दूर चली जाती है उन सारी इवल चीज़ों को लेकर। तो ये इस चीज़ पे, इस ट्रेडिशन पे ये जो प्ले है वो बेस करता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इस प्ले के बैकग्राउंड की, इस प्ले के बैकग्राउंड में ये है कि सोयिंका ने जो अपना प्ले है वो लिखा था, ये पब्लिश बाद में हुआ था। उससे पहले इनकी एक फिल्म आई थी जो कि थी 1963 में, जिसका नाम था ट्रांजिशन। फिल्म का नाम था कल्चर इन ट्रांजिशन, जो कि 1963 में आई थी। और ये जो प्ले है वो एब्रीज्ड वर्जन है, इनके शॉर्टेंड वर्जन है इसी फिल्म का The Strong Breed कि कल्चर इन ट्रांजिशन का जो एब्रीज्ड वर्जन वो कौन सा प्ले है, The Strong Breed. उसके बाद अगर हम लोग बात करें इसकी पब्लिकेशन की, तो ये 1964 में सबसे पहले लंदन में पब्लिश हुआ था। उसके बाद 1969 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस में ही पब्लिश हुआ था। Then उसके बाद ये रीक्स कॉलिंग्स में 1971 में पब्लिश हुआ था। और उसके बाद ये Broadway Greenwich Mews theatre New York में 1967 में वहाँ पे ये परफॉर्म किया गया था। ये हो गया इस प्ले का बैकग्राउंड। अब मैं आती हूँ इस प्ले के मेन करेक्टर्स की तरफ। इसके जो करेक्टर्स हैं उनमें है ई मैन का करेक्टर है, मदर का करेक्टर है, उमे का करेक्टर है, जगुना, सुनमा, इफ़ादा, ये सारे जो हैं वो इसके करेक्टर्स हैं। अब मेन जो प्रोटैगनिस्ट हैं इस प्ले के वो हैं ई मैन। अब होता क्या है कि अगर मैं इसकी summary आपको बताऊं, इसकी summary में स्टार्ट में जब प्ले होता है तो ई मैन जो होता है वो बिलोंग करता है एक स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप से। अब जो स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप है वो एक विलेज में रहते हैं और इनका काम ये होता है कि ये एज अ कैरियर्स होते हैं और ये क्या करते हैं कि ये हर साल एक बोट जो है वो उसको डंप करते हैं। डंप करना ये होता है कि कोई भी अननेसेसरी चीज़, अनवांटेड चीज़ या फिर किसी चीज़ से हम लोग छुटकारा हासिल करना चाहते हैं कि गेट रिड ऑफ समथिंग, अगर उस चीज़ से हमने कोई ऐसी जगह फेंका है जहाँ पे वो अलाउड ना हो, तो मीन्स के ये जो स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप है ये ऐसे कैरियर्स हैं जो कि बोट को डंप करते हैं। मीन के हर साल, पूरे साल में एक दिन ऐसा होता है, उस दिन ये अपनी ये वैल्यू या फिर ट्रेडिशन को दोहराते हैं हर साल, और उसमें ये करते हैं कि जितने भी विलेज में अननेसेसरी चीज़ें होती हैं या फिर जितने भी इवल्स होते हैं जिनसे ये जान जान छुड़ाना चाहते हैं ये विलेज वाले, उन सबको वो बॉट में भरते हैं और बॉट को जो है वो वहाँ ले जाते हैं किसी भी रिवर साइड पे और वहाँ ये फेंक कर आ जाते हैं। ये जो स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप है। अब यहाँ पे इसको स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप कहा क्यों कहा गया, ये मैं आपको प्ले के एंड में बताऊंगी, उससे आपको इस प्ले का मीनिंग भी जो है वो क्लियर हो जाएगा। अब ये होता है कि ई मैन जो है वो बिलोंग करता है स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप से और ये क्या करते हैं कि हर साल ओशन में बोट को डंप करते हैं। उसके बाद होता ये कि जब ये बोट को डंप करते हैं तो इससे सिम्बॉलिकली हमें पता चल रहा है कि इसमें कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो इवल्स होंगी बॉट में, और साथ ही साथ और ये हर साल होता है। अब जो इन ये स्ट्रॉन्ग जो ब्रीडिंग ग्रुप है इसकी जो मदर है उसकी चाइल्ड बर्थ के दौरान जो है वो डेथ हो चुकी होती है। ईमैन की जो गर्ल है उमे, उमे जो है वो ईमैन की गर्लफ्रेंड होती है। उसकी डेथ के बाद ईमैन जो है वो किसी दूसरे विलेज में मूव ऑन कर जाता है और वहाँ जाके एज अ टीचर जो है वो अपनी जॉब को कंटिन्यू करता है। और उसके बाद इसकी जो असिस्टेंस होती हैं वहाँ पे एक नए विलेज में, वो होती है जगुना की डॉटर सुनमा। ये इसकी डॉटर है सुनमा। उसके बाद स्ट्रॉन्ग ब्रीड जो है ना, अब इस विलेज में जब ई मैन दूसरे विलेज में आता है तो वहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप है वो हेरिडेटरी नहीं होता है। मीन्स कि कोई भी रैंडम, कोई भी अननोन पर्सन, कोई भी आउटसाइडर जो होता है वो रोल प्ले करता है स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप का, कि जो कि सारे विलेज के इवल्स हैं उनको लेके जाता है ओशन तक। तो।
अब इसमें क्या होता है कि देन स्टोरी में ये होता है कि ईमन जो होता है वो यहाँ पे अपना विलेज छोड़कर इस दूसरे विलेज में आ जाता है। तो यहाँ पे जब ये टाइम पीरियड होता है, ये स्ट्रॉन्ग ब्रीडिंग ग्रुप के काम करने का टाइम हो जाता है और इन्होंने सबने एक जो इवल चीज़ें हैं उनको सबने फेंकना होता है एक ओशन में। तो ये एक इफ़ादा नाम जो एक म्यूट बॉय होता है जो बोल नहीं सकता, ये उसको सेव करता है। ई मैन जो है, ई मैन, क्योंकि इस विलेज में ये ट्रेडिशन है कि जो भी ब्रीडिंग ग्रुप का रोल प्ले करता है वो उसको पहले मारा जाता है, फिर उसको एग्जाइल कर दिया जाता है विलेज से। क्योंकि इसके जो पुराना विलेज था ना इसका ई मैन का, वहाँ पे ऐसा नहीं होता था, क्योंकि वहाँ पे तो जो ब्रीडिंग ग्रुप था वो इनहेरिटेड थे और वो जब आते जाते थे तो वो वापस फिर वो अपना जो उनकी रिचुअल थी उसको डन करके वापस आ जाते थे विलेज सेफली। बट ये जो दूसरा विलेज है, जब ई मैन वहाँ पे जाता है तो वहाँ पे क्योंकि इनहेरिटेड नहीं है ये चीज़ें, इस वजह से जो भी रोल प्ले करता ब्रीडिंग ग्रुप का, उसको पहले मारा जाता, फिर उसको गांव से निकाल दिया जाता था। इसी तरह से इसने जो है वो इस इफ़ादा नाम का जो ई मैन है इसने इसको सेव किया और इसकी जो फेट थी कि इसको भी मारा जाता और एग्जाइल कर दिया जाता, इसने उसको बचाया। अब जब ये इसको बचाता है तो जो उनकी रिचुअल्स होती हैं इस गांव की, वो कुछ और ही टर्न ले लेती हैं। साथ ही साथ क्या होता है कि वो इसको ट्रैप करने के लिए ईमैन को जो परस्यूर्स होते हैं वो आते हैं और फिर इसकी डेथ हो जाती है वहाँ पे, और यहाँ पे जो है ये प्ले ख़त्म हो जाता है। और इस प्ले का जो मेन थीम था, जो हमने फर्स्ट में डिस्कस किया था कि जो एक मैन है, एक इंडिविजुअल है, वो अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर देता है कम्युनिटी के लिए। ई मैन ने यही काम किया। ई मैन ने इफ़ादा को बचाया, उसने उसको सेव किया पहले इस रिचुअल से, ये जो ट्रेडिशन थी उनकी मारने की और एग्जाइल करने की, उससे। और सेकेंडली उसने खुद की जो लाइफ है उसको सेक्रीफाइस कर दिया कम्युनिटी को बचाने के लिए, ताकि जो कम्युनिटी में जो वैल्यू है, ये ट्रेडिशन जो चल रही है मारने की और ये सब कुछ, इसको जो है वो रोका जा सके। और यहाँ पे जो है वो इसकी स्टोरी ख़त्म हो जाती है। उसके बाद थीम्स की बात करें तो इसमें फेट वर्सेस फ्री विल का थीम आता है। उसके बाद अगर हम इस पूरे प्ले में देखें तो हमें फ्लैशबैक्स बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। और साथ ही साथ इस प्ले में जो एक मोस्ट इम्पोर्टेंट थीम है वो यही है कि कम्युनिटी को सेव करने के लिए खुद की खुद का भी सेक्रीफाइस कर देना चाहिए, अपने कंट्री को सेव करने के लिए खुद का भी सेक्रीफाइस करना चाहिए। पैट्रोनिज्म, लव, लॉयल्टी का जो थीम है वो भी हमें इसमें नज़र आता है। I hope कि आपको इसकी जो स्टोरी है वो क्लियर हो चुकी होगी। और मैंने एक क्वेश्चन कहा था कि स्ट्रॉन्ग ब्रीड Strong breed इससे क्लियर होता है कि जो ई मैन है, क्योंकि वो एक Strong Breed ग्रुप से ताल्लुक़ रखता था, यानी कि उसकी एसोसिएशन थी, उस ग्रुप का वो पार्ट था अपने पास्ट में, और उसने at the end strong breed बनकर दिखाया। उसने बताया कि मैं जो है वो एक कम्युनिटी को सेव कर रहा हूँ। उसने इफेडा को सेव किया और साथ ही साथ एक Strong Breed होने का जो है वो उसने प्रूफ दिया। सो, वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.